मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका है, उन्होंने कोई वसीयत नहीं की थी। दो भाई तीन बहनें वालदा हैं। हमारे वालिद के नाम बारह एकड़ ज़मीन और एक मकान है। शेख सवाल ये है कि किसको कितना हिस्सा मिलेगा। सवाल में कहा गया कि वालिद का इंतकाल हो चुका है, दो भाई तीन बहनें हैं। दो भाई कह रहे हैं, लेकिन मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ कि दो भाई से मुराद इनकी दो बेटे हैं, यानी इनके वालिद के दो बेटे। तीन बहनें कह रहे हैं और उनकी मुराद क्या है, तीन बेटियाँ हैं। और वालदा हैं, इनकी मुराद यह है कि मरने वाले की बीवी है। तो कुल मसला इस तरह से बनता है कि एक आदमी फ़ौत हो गया है और उनकी यानी इनके ये बच्चों के वालिद फ़ौत हो चुके हैं और उनकी बीवी है और दो बेटे हैं और तीन बेटियां हैं। तो ये कहते हैं कि ये बारह एकड़ ज़मीन है, एक मकान है, कैसे किसको कितना हिस्सा मिलेगा। तो देखिए बारह एकड़ जो ज़मीन है और जो मकान है, सबकी मालियत मालूम करें, सबकी कीमत मालूम करें और सबकी कीमत मालूम करने के बाद उसके आठ हिस्सा करते हैं। उन आठ हिस्से में से एक हिस्सा होगा आपकी वालदा का, यानी मरने वाले की बीवी का, और बाकी बचेगा सात। तो सात में से दो दो हिस्सा होगा हर बेटे का और एक एक हिस्सा होगा हर बेटी का, क्योंकि इनके बारे में औलाद के बारे में अल्लाह ने कहा यूसिकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम लिज़्ज़कर मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, कि औलाद का हिस्सा इस तरह होता है कि मुज़क्कर को मिलता है डबल बनिस्बत मुअन्नस के। तो आठवां हिस्सा वालदा का होगा, यानी मरने वाले की बीवी का होगा, आप लोगों की वालदा का, मरने वाले की बीवी का आठवां हिस्सा। जो बचेगा सात, उन सात में से दो दो हिस्सा हर लड़के का और एक एक हिस्सा हर लड़की का, क्योंकि औलाद की कुल तादाद जो है तीन दो पाँच है और लड़कों का डबल मान लें तो सात बनती है। तो दो दो हिस्सा हर लड़के को और एक एक हिस्सा हर लड़की को, इस तरह से ये माल तकसीम होगा। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
Aise hi aur videos banane mein hamari madad karen. iPlustv ko zaroor donate karen.